क्वेश्चन कर रहे हैं कि if A is one by six of C and B is twice of A and the average of A B C is thirty the difference between A and C is. Question में कह रहे हैं कि ए जो है वो C का एक बटा छः है, C का एक बटा छः है, तो यहाँ से सिक्स ए इक्वल्स टू क्या हो जाएगा वन सी और A by C equals to क्या हो जाएगा वन बाई में सी, वन बाई में सिक्स। यहाँ से हो जाएगा A B और C। A कितना आया वन आया, तो C कितना है सिक्स आया। अब देखिए B जो है A से दुगना है, अगर B दो है तो A कितना है वन है। यहाँ से देखिए जो रेशियो निकालेंगे तो ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा टू और ये हो जाएगा six. One ratio two ratio six है। क्वेश्चन में कह रहे हैं कि A B C का एवरेज तीस है तो इसका सम कितना हो जाएगा, सम कितना हो जाएगा थ्री इंटू थर्टी यानी कि थ्री इंटू थर्टी हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा नब्बे। सम कितना हो जाएगा इसका नब्बे, छः दो आठ और, और एक नौ, यानी कि नौ के वैल्यू क्वेश्चन में कितनी आ गई, नौ की वैल्यू कितनी आ गई नब्बे आई, नौ के वैल्यू कितनी आ गई नब्बे आई, एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी दस, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी दस, B की वैल्यू कितनी आ जाएगी बीस, C की वैल्यू कितनी आ जाएगी साठ। क्वेश्चन में कह रहा है कि ए और C के बीच का अंतर यानी कि दस और साठ के बीच का अंतर कितना है पचास का है, यानी कि ए और C के बीच में अंतर कितना है पचास का, ऑप्शन नंबर डी।